हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Ankit lecture 2 पर। आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कक्षा टेंथ के मैथ के अंदर प्रश्नावली-1.1 के अंदर क्वेश्चन नंबर 3। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो सबसे पहले कहा गया है कि किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूह को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकते हैं? अर्थात कि जो 32 सदस्य हैं उसके पीछे 616 सदस्यों वालों वाली एक सेना की आर्मी को उसके पीछे मार्च करना है, जाना है, तो किस प्रकार जाएंगे कि उनमें कितने स्तंभ बनेंगे, वो स्तंभ बताने हैं। तो वो स्तंभ बताने के लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम एचसीएफ निकालेंगे, जो हम किससे निकालते हैं, यूक्लिड विभाजन थ्योरम से निकालते हैं। तो जिसके अंदर हमारा सबसे पहला काम क्या है, हमें दिखाई दे रहा है कि क्वेश्चन के अंदर हमें दो टर्म दिखाई दे रही है, एक तो छः सौ छः सौ सोलह और एक है बत्तीस। तो क्या करते हैं फ्रेंड कि जो सबसे बड़ी संख्या है उसको हम क्या मानते हैं, ए, ए is equal to छः सौ सोलह, और जो छोटी संख्या है उसको क्या मानते हैं, B, B is equal to क्या है फ्रेंड्स, बत्तीस। तो देखिए यहाँ तक तो हमने जानते हैं, हमने बेसिक इसके कॉन्सेप्ट किया है जहाँ से हम जानते हैं कि सबसे बड़ी संख्या को ए और छोटी संख्या को बी मानना है, ठीक है। अब देखिए हमें इसका क्या करना है, हमें यूक्लिड विभाजन थ्योरम लगानी है। हम जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन थ्योरम क्या होती है। देखिए यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से देखिए हमने इसे आसानी से समझा था कि यूक्लिड विभाजन थ्योरम क्या होती है। हम जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन थ्योरम क्या होती है। यूक्लिड विभाजन थ्योरम होती है A is equal to B Q plus R. ये होती है हमारी यूक्लिड विभाजन थ्योरम। तो फ्रेंड हमारे पास ए का ए की वैल्यू है और बी की वैल्यू है, क्या है, ए की वैल्यू है और बी की वैल्यू है, और क्यू और आर का मान हमें निकालना है। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं स्टार्ट। तो ए is equal to क्या है हमारा 616 is equal to अर्थात बराबर में क्या है, बी की वैल्यू क्या है 32। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स क्यू क्या है हमारा, क्यू है भागफल और आर है शेषफल। देखिए हम जानते हैं कि जो हमारा क्यू होता है वो भागफल होता है और आर है वो शेषफल होता है। यदि आप इनको बारे में नहीं जानते हैं तो हमारा पहले वाले, पहले वाला वीडियो देखकर ही आए ताकि आपको ये समझ में आ सके कि क्यू और आर यहाँ पे किस प्रकार भागफल और शेषफल है, आपको वहाँ पर बेसिक से बताया गया है। तो चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो बड़ी संख्या है यहाँ पे करते हैं, देखिए छः सौ सोलह है, उसके अंदर क्या करते हैं, बत्तीस से भाग करते हैं, बत्तीस से भाग करते हैं, एक पर जाएगा बत्तीस आ जाएगा। जब इकसठ में से बत्तीस घटाएँगे तो उनतीस बचेगा और छः नीचे आ गया। अब बत्तीस का भाग नौ पर चला जाएगा और दो सौ अट्ठासी, बत्तीस निमा होता है दो सौ अट्ठासी। अब इसको घटाएँगे तो क्या आएगा आठ, जो क्या है हमारा शेषफल। और हमने क्या कहा था, जो भागफल आता है वो क्या है हमारा भागफल है, वो क्या है हमारा क्यू, और शेषफल है वो हमारा क्या है आर. ठीक है, तो देखिए हमारे पास ए भी आ गया, बी भी आ गया, क्यू भी आ गया और आर भी आ गया। तो अब क्या करते हैं, हम इसके अंदर पुट करते हैं इनटू क्यू क्या था हमारे पास, क्यू आया था उन्नीस प्लस आर क्या है हमारे पास शेषफल, शेषफल है आठ। अब वापस देखिए हमें ये यूक्लिड विभाजन थ्योरम कब तक लगानी है, जब तक हमारे पास जो शेषफल है वो जीरो न आ जाए तब तक हमें यही प्रोसेस अपनानी है। तो चलिए फ्रेंड्स हमें आगे भी अपना अपनाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स जो ये है हमारा, अब ये ए बन जाएगा और ये बी बन जाएगा। देखिए जो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या बचती है अब उसको ए मान लेंगे और ये क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अब क्या होगा, वापस यूक्लिड विभाजन थ्योरम से लिख देना, यूक्लिड यूक्लिड विभाजन यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। ठीक है, हम जानते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या होती है। वापस आपको वही कार्य करना है, A is equal to B into Q plus R लगाना है लगाना है। तो ए की वैल्यू क्या है अब की बार बत्तीस है, तो लिख दीजिए इज इक्वल टू बी की वैल्यू क्या है हमारे पास आठ है, इंटू क्यू क्या होता है हम जानते हैं, क्यू होता है भागफल। तो देखिए जब बत्तीस को आठ के अंदर भाग दिया गया, देखिए बत्तीस के अंदर आठ का भाग दिया जाए तो आठ का भाग चार पर पूरा पूरा चला जाएगा और शेषफल क्या बच जाएगा जीरो। तो देखिए हमने कहा है कि हमारा जब तक शेषफल जीरो नहीं आता तब तक हमें प्रोसेस करनी है। तो अब की बार हमारा जो जीरो आ गया है अंततः हमारी यही प्रोसेस पूरी हो जाती है। तो क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे भागफल कितना अर्थात क्यू का वैल्यू कितने आई, चार आई फ्रेंड्स, प्लस आर शेषफल कितना बचा जीरो। जहाँ जीरो आ जाए वहीं हमारी प्रोसेस क्या हो जाएगी समाप्त। और जहाँ जीरो आ जाए उस इक्वेशन के अंदर से जो बराबर के बाद जो सबसे बड़ी संख्या बचती है, अर्थात यहाँ पे बराबर के बाद जो संख्या बचती है वही हमारा क्या होता है, एच सी एफ होता है। तो हमारा एच सी एफ कितना आ जाएगा फ्रेंड, यहाँ से हमारा एच सी एफ आ जाएगा आठ। ठीक है, अर्थात पूछा क्या था कि जिसमें वे मार्च कर सकते हैं, स्तंभों की संख्या पूछी थी, तो स्तंभों की संख्या कितनी आ जाएगी फ्रेंड्स, स्तंभों की संख्या आठ।
हो जाएगी। ठीक है, ऐसे करना। ठीक है फ्रेंड्स, बिल्कुल इजी सा है, बिल्कुल आसान सा है, कुछ नहीं करना है आपको। यूक्लिड विभाजन प्रमेय आनी चाहिए, आगे आपको आप एचसीएफ आसानी से निकाल सकते हैं, बहुत ही इजी है। ऐसे क्वेश्चन हम कर चुके हैं। ये एक एक प्रश्न है जो बड़ा ही इजी है, आपको थोड़ा उलझाने का प्रयास किया गया है, लेकिन आप हमारे स्टूडेंट है, आप उलझ नहीं सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको इसी वीडियो को सही से और गौर करके आसानी से लास्ट तक देखना है और आपको 100% ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। हम कल करेंगे क्वेश्चन नंबर चार, वो भी बेसिक तरीके से, जितना आसान हो सकेगा उतने आसान तरीके से करेंगे ता, ताकि आपको एग्जाम में करने से कोई दुविधा न हो। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं कल के नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको वीडियो ज़रा भी पसंद आई है तो लाइक जरूर करना, यदि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। हम मिलते हैं कल नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर पर। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ बना रहे।